लंबी लिस्ट है, कितने सारे हैं बैन में?
सात स्टॉक हैं सर।
सात है।
हम्म।
पहले तो ये तो बाहर कौन कौन आ रहा है?
दो स्टॉक हैं बाहर निकलने में, एक तो इंडिया सीमेंट आ जाएगा 79.43% है और दूसरा भी ऐसे ही है India Bulls housing finance 79.4% है। दोनों अस्सी पक्का हो गया, निश्चित है।
अच्छा, तो दोनों आना पक्का ही है, भले अस्सी के आसपास लेकिन बढ़ तो सकता नहीं, अब घटेगा ही घटेगा।
हम्म घटेगा ही।
तो आई बुल और इंडिया सीमेंट दो आई लेटर वाले आ जाएंगे।
हाँ,
फिर कौन बचा रहेगा अंदर? Hindustan copper, L N T finance, भेल, H A L, Delta, ये एक दो तीन चार पाँच बचे रहेंगे, दो बार आ जाएंगे।
delta. हम्म हम्म
धरती पर वजन बराबर करने के लिए कोई और अंदर आएंगे? बैन लिस्ट में कोई आने की संभावना?
सर दो बाहर जो है आ रहे हैं, लेकिन इसके सामने चार स्टॉक हैं जो आने के लिए तैयार है।
हाँ, चार अंदर कौन कौन से?
चार स्टॉक है। यस, आईडीएफसी 105%, जी एंटरटेनमेंट 104%, पीएनबी 101% और पिरामल एंटरप्राइज सिर्फ यही एक ऐसा स्टॉक है चारों में से जो फिलहाल बॉर्डर लाइन पर है, इस, लेकिन इसने भी पचानवे परसेंट के आंकड़े को क्रॉस कर दिया। 95.62% है, थोड़ा सा समय भी बचा हुआ है, तो दो बाहर आ रहे हैं सर, इसके अगेंस्ट में चार स्टॉक ऐसे हैं जो एंट्री कर सकते हैं।
चार स्टॉक्स एंट्री के लिए तैयार है सर।
हम्म
ये I think most active series रही लंबे समय में, आई थिंक 2021 के बाद।
हम्म, तो एक तो आईडीएफसी अंदर आ रहा है, पक्का है।
पक्का है।
आईडीएफसी तीन परसेंट नीचे, मतलब आईडीएफसी में शॉर्ट्स बने हैं आज।
हम्म
ओके, दूसरा बताया आपने कौन सा?
जी एंटरटेनमेंट
जी एंटरटेनमेंट, ये भी आ रहा है आपका बैन में।
हम्म एक सौ चार परसेंट है,
हम्म, ओके, आज जी भी चार परसेंट ऊपर है।
आज आज ऊपर गया ना, तो आज ही बाहर आया था,
ओके,
आज ही आया।
आज ही आया था, वापस जा रहा है बैन में, एक ही दिन के लिए बाहर आया था।
अच्छा, एक ही दिन के लिए आया। हम्म, और उसके अलावा पीएनबी और पिरामल, ये दोनों भी बैन में आने की तैयारी में है।
पीएनबी और पीरामल पीरामल कुछ ओल्ड फेवरेट्स हैं, पीएनबी पीरामल दोनों ही ओल्ड फेवरेट्स हैं बैन लिस्ट के।
बिल्कुल, पिरामल तो नहीं, पिरामल अभी काफ़ी लंबे, इस बार काफ़ी टाइम बाद।
फिलहाल रिसेंटली नहीं आया, वो डीमर्जर के बाद से नहीं आया, बट वैसे तो ओल्ड फेवरेट है।
हाँ हाँ, पीएनबी भी काफ़ी टाइम बाद आ रहा है अभी। हाँ, Zee entertainment, PNB, Piramal, IDFC, ये सारे स्टॉक्स बैन में आने की तैयारी में। क्या बात है, वाह।
चलिए, ये बैन से बेनिफिट और इंडिया सीमेंट ये बैन से बाहर जा सकता है, जिसके बारे में अभी थोड़ी देर पहले सचिन जी बात भी कर रहे थे।